मौदे! मौदे! नतली! नतली! ओर आटी कार दिकारा! मौदे! नतली! ओर आटी कार दिकारा! नमस्कार मैं प्रेंका आप देख रहे हैं ऑनलाइन न्यूज इंडिया राकेश्टिकैट किसान अंदोलन से जुड़ा एक बड़ा नाम राकेश्टिकैट जिन्होंने दिल्ली के बॉर्डर्स पर बैट कर मोदी सरकार की नाप में दम कर दिया किसान अंदोलन के बाद से राकेश्टिकैट और मोदी सरकार के बीच जबरदस्थ हनी हुई है टिकैत अपनी बाग के पक्के निकले उन्होंने धरना ना खतम करते हुए कृशी कानूनों को वापस करा लिया लेकिन अब भी उसके बावजूद MSP समेत लखीम पुर्खांड और कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर वो सरकार पर हमेशा हमला वर रहते हैं लगातार मुखर होकर आवाज उठाते हैं अब ऐसे में सवाल उठता है कि क्या इसी के चलते राकेश टिकैत भारतिय जंता पार्टी के निशाने पर आ गए हैं जी हां राकेश टिकैत पर हमला हुआ है और इस हमले में भारतिय जंता पार्टी का नाम सामने आया है क्या है पूरा मामला जान बावजूद चैनल में भी कारेक्रम में बैठे हुए मंच पर वैखे हुए हैं तब लूच आते हैं पहले एक शक्स आता है जो उन पर मायक से तावर तोड दौबार वार करता है इसके बाद दूसरा शक्स उन पर सियाही फेक देता है आप देख सकते हैं कि भरे मंच पर करनाटक में कैसे सिक्योर्टी के होने के बावजूत इस घटना को अंजाम दिया जाता है इसके बाद क्या था यह जो वीडियो सामने आया यह खबर सामने आई हमला किया गया इसके बाद बवाल मच गया वहां प्र कि खुब कुर्सिया चली खुब बवंडर खड़ा हुआ इस पूरे मामले पर राकेश टिकैत ने भी कुछ कहा है राकेश टिकैत का क्या कहना है आप ध्यान से सुनिए इसके बाद आपको बताएंगे कि साजिश करता आखिर कौन है कितना बड़ा नेता है और किसके साथ उ अब बताएंगे लेक्शना के लोग बताएंगे का में आपको बताएंगे आप क्यों आये थे क्या हुआ था था ने अपने लोग में बढ़ते हैं तो अब बताएंगे यहां के लोगल पुलिस की है यह लोकल पुलिस की नहीं है यह लोकल पुलिस की जुम्मदारी है और यह कुछ सरकार्टी मेने वगद सही है चल्काप और यह कुछ थाइज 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 थाइज, थाइज की जुम्मदारी है तो सुना आपने राकेश टिकेट का साफ साफ कहना है कि ये पूरी तरह से लोकल पुलिस की जिमेदारी है जब भी कोई बड़ा नेता कोई डेलिगेशन कहीं जाता है तो लोकल पुलिस की पर्मीशन के साथ ही जाता है पर्मीशन के साथ ही प्रोग्राम किया जाता है इसलिए पूरी सिक्योर्टी की जिमेदारी लोकल पुलिस की होती है करनाटक पुलिस की होती है बिजेपी सरकार की पुलिस की होती है क्योंकि बिजेपी की सरकार है करनाटक में लेकिन इसके बावजूत सिक्योर्टी होने के बावजूत राकेश टिकैद के साथ इतना कुछ हुआ है राकेश टिकैद का कहना है कि लोकल पुलिस की जिम्मेदारी है और इसके साथ ही यहां की सरकार की मिली भग होता है राकेश टिकैत ने जो कहा उसका जब भेद खुला तो वो सच निकला जी हां बता दें कि योगेंद्र यादा ने कुछ तसוीरे शेएर की है इस तस्वीरों को करते हुए योगेंद्रे यादों ने बताया है एक राकेश टिकैत पर हमला करने वाला कोई और नहीं बलकि BJP से जुड़ा हुआ व्यक्ति है इसमें हमलावर BJP का जो हमलावर है उसकी कुछ तस्वीरे शेयर की गई है आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि BJP के बड़े बड़े नेताओं के साथ हमलावर दिखाई दे रहा है कहीं पर भगवा गम्छा दाले हुए हैं कहीं पर फूलों का गुलदस्ता दे रहा है तो कहीं मंच साज़्ा कर रहा है इन फोटो से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो हमलावर है उसकी कितना रसूख है भारतिये जंता पार्टी में बतादें कि इसका नाम बताया जा रहा है भरस्षिटी नाम बत किसानों को बदनाम करने के लिए किसी की तसकरी करने की कोशिश करते हैं तो तस्वीरें जूट बोलती हैं यह है भरशेटी जो आज बैंगलूरू में करनाटक में बिजेपी नेताओं और मंत्रियों के साथ राकेश टिकैद पर हमला करते हुए दिखाई दे रहे हैं चेयर की गई हैं वो एक ही आदमी है तो भारती जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेताओं के साथ उतका उपना बैठना है आप इन पोटोस से अंदाजा लगा सकते हैं कुछ भी होता है कहीं पर भी कुछ भी होता है विरोधियों के साथ कुछ भी होता है तो भारती जन सिर्टा पार्टि में तथा कथिद गुंडों को पाला जा रहा है आप इस खबर से अंदाजा लगा सकते हैं जैसा कि राकेश्ट कहते कहा वही सच हुआ राकेश्ट कहती अच्छी समझते हैं किसानांदुलन के बाद से वो अच्छी जानते हैं कि मोधी सरकार के वह कितने जा वाजा लगा सकते हैं बतादें कि मामले की शुरुआत तब हुई जब . टिकैत एक चैनल के इस्तिंग और वीडियों पार शफाइ देने बैंगलोरू के प्रेस क्लब पहुचे थे आप वीडियों में देख सकते हैं कि प्रेस क्लब में वो बैठे हुए हैं इस वीडियो में करनाटक के किसान नेता कोडी हली चंदरशेखर को पैसे मांगते हुए पकड़ा गया था इसी पर राकेश टिकैत सफाई देने के लिए गये थे राकेश टिकैत और युद्धवीट सिंग ये कहने पहुचे थे कि इसमे शामिल नहीं है और भोके बास किसान नेता कोडी हली चंदरशेखर के खिलाफ कारवाई होनी चाहिए इसके बाद मामला सामने आया कि जो हमलावर है वो जो कोडी हली चंदरशेखर किसान है उसी के इसे जुड़े हुए समर्तक है लेकिन जब भेत खुला तो भारती जंदा पार्टी के लोगों का नाम सामने आया है इसके बाद प्रेस कॉन्फरेंस में क्या कुछ हुआ आप देख सकते हैं कि दोनों पक्षों के बीच बहस शुरू हो गई इस दौरान जम कर मार पीट हुई लोगों ने एक दूसरे पर कुर्तियां फेकी खुप बवंडर पूरा भेद खुला तो भारतिय जंता पार्टी की खूप किरकरी हो रही है तो कि डबल इंजन की सरकार है भारतिय जंता पार्टी पर हमेशा आरोप लगता है कि राकेश टिकैट को निशाना बनाया जा रहा है और वैसा ही कुछ होता हुआ दिखाई भी दे रहा है राकेश्टिकैट ने खुल कर योगी सरकार का विरोध किया है उसके पास से भारती-जंता-पार्टी काफी जादा चिड़ी हुई है और भारती जंता-पार्टी किसी भी हद तक गिर कर कोई भी कारवाई कर रहे हैं कैसे भी निशाने यूनियन में भी दोफार हो चुकी है जो भारती किसान यूनियन जंग लड़ता है सरकार की खिलाफ खड़ा होता है एक जुट होता है उसमें भी फूट डालने का आरोप लग रहा है बीजेपी के ही लोगों पर तो कैसे राकेश टिकैद को चारू तरपा घेर कर हमला करने की साज़िश की गई है आप इस खबर से अंदाजा लगा सकते हैं अब यहां सवाल उठता है कि सेक्योर्टी क्या कर रही है फूल सेक्योर्टी होने के बावजुद आखिर कैसे राकेश टिकैद पर हमला हो गया और क्या भारतिय जंता पार्टी बदला लेने के लिए या फिर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुस्ती रहे मैं मलते हैं अगली खबर के साथ तब तक के लिए अनिवाद इस खबर को अभी लाइक करें शेर करें अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दमाएं